नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रणव और आप देख रहे हैं PR techs. आज इस वीडियो में मैं आपको जो है काफी बढ़िया सा एंड पावरफुल स्कूटर मैं आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों। पावरफुल इसलिए कहा कि ये स्कूटर जो है one of the fastest scooter है दोस्तों इंडिया में अवेलेबल जो है, एंड उसी के साथ किसी भी one sixty and one fifty C C vehicle से कम नहीं है दोस्तों, काफी कमाल का टक्कर देती है। तो दोस्तों उस व्हीकल का नाम जो है Aprilia S R one sixty. आज इस वीडियो में मैं आपको जो है इस व्हीकल के कंप्लीट डिटेल रिव्यू मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए उस रिव्यू को शुरू करने से पहले वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, अगर आप हमारे चैनल में नया हो तो नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मेरे साथ यानी PR techs के साथ। तो दोस्तों ये रहे व्हीकल के कीस मेरे हाथ में है एंड ये रहा व्हीकल जिसका नाम है Aprilia S R one sixty. ये स्टैंडर्ड वेरिएंट आप देख रहे हैं दोस्तों, एंड दो वेरिएंट्स और भी आपको मिलते हैं, carbon एंड race. Race जो है टॉप एंड वेरिएंट है एंड ये तीनों वेरिएंट्स का प्राइस डिटेल्स जो है यहाँ पर आप स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। Special thanks to triple R Motors जिन्होंने व्हीकल को प्रोवाइड किया है। तो चलिए दोस्तों इस व्हीकल का फिजिकल ओवरव्यू शुरू करते हैं। फ्रंट प्रोफाइल से बात करेंगे, ऊपर जो है ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन के साथ आपको हैंडल बार मिलता है दोस्तों, काफी सिंपल है। सेंटर में आपको aprilia का बैचिंग एंड नीचे इटालियन फ्लैग का बैचिंग भी आपको मिलता है। तो ये रहा हैंडल बार के ऊपर एंड नीचे आपको सेंटर सेक्शन में एस आर का बैचिंग यहाँ पर आपको मिलता है। कंप्लीटली सेंटर में आपको लाइटिंग सिस्टम दिया गया है, वो भी स्पोर्टियर लुक के साथ यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों। एंड नीचे आएंगे तो काफी attractive and stylish looking alloy wheels यहाँ पर आपको मिलते हैं एंड मडगार्ड भी आपको मिलता है। साइड प्रोफाइल में देखेंगे तो वन सिक्सटी aprilia का बैचिंग यहाँ पर आपको मिलता है, काफी बड़ा लेटर ए अल्फाबेट यहाँ पर आपको मिलता है। ओवरऑल इस व्हीकल का फ्रंट प्रोफाइल जो है काफी अट्रैक्टिव एंड काफी स्पोर्टी लुक यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों, and black and red combination के साथ काफी बढ़िया सा लुक यहाँ पर आपको मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं इस व्हीकल के लाइट्स के बारे में। इस व्हीकल में आपको कंप्लीटली हैलोजन लाइटिंग सिस्टम यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों। ब्राइटनेस एंड विजिबिलिटी में काफी बढ़िया है एंड इस व्हीकल का इंडिकेटर्स जो है हैंडल बार के ऊपर आपको इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको प्लेस किए हैं। कंप्लीटली बल्ब सिस्टम है दोस्तों। कॉम्पिटिशन से कंपेयर करेंगे तो एल ई डी लाइटिंग सिस्टम होता तो काफी बेहतर रहता है, मगर इसका विजिबिलिटी भी काफी बढ़िया है। एंड इस व्हीकल में आपको पायलट लैंप्स भी आपको अवेलेबल है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो लाइट्स एंड सेंटर में आपको बिग लाइट यहाँ पर आपको मिलता है। तो ये रहा इस व्हीकल का फ्रंट लाइटिंग सिस्टम के बारे में। तो चलिए रेयर लाइट्स के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको टेल लैंप यहाँ पर आपको मिलता है, काफी बिगर साइज है दोस्तों एंड दोनों साइज में आपको इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको अवेलेबल है। नीचे नंबर प्लेट का सेक्शन है, उसके लिए भी आपको लाइट यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों। ओवरऑल इस व्हीकल का लाइटिंग सिस्टम जो है फ्रंट एंड बैक काफी बढ़िया है दोस्तों, दिखने में भी बढ़िया है, परफॉर्मेंस में भी काफी बढ़िया है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस व्हीकल के टायर्स के बारे में। इस व्हीकल में आपको टू ट्वेंटी एम एम का फ्रंट डिस्क आपको मिलता है सिंगल चैनल ए बी एस के साथ। तो ये रहा इस व्हीकल का फ्रंट ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में। टायर्स के बारे में बात करेंगे तो fourteen inches tubeless tyres with काफी अट्रैक्टिव अलॉय व्हील्स यहाँ पर आपको मिलते हैं दोस्तों। स्पोर्टी लुकिंग अलॉय व्हील्स है, ब्लैक कलर फिनिश के साथ और अट्रैक्टिव यहाँ पर आपको दिखते हैं।
एंड उसी के साथ फ्रंट का सस्पेंशन जो है टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन यहाँ पर आपको फ्रंट की तरफ आपको मिलता है। तो दोस्तों ये रहा फ्रंट व्हील के टायर्स के फीचर्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों रियर व्हील के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर जो है वन फोर्टी एम एम का ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम यहाँ पर आपको मिलता है एंड मोनोशॉक अब्जॉर्बर का सस्पेंशन यहाँ पर आपको अवेलेबल है। एंड उसी के साथ रियर व्हील के लिए भी आपको मडगार्ड यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों एंड काफी अट्रैक्टिव लुकिंग अलॉय व्हील भी आपको दिखता है। तो ये रहा इस व्हीकल के टायर्स, ब्रेक्स एंड सस्पेंशन के बारे में। तो चलिए दोस्तों साइड प्रोफाइल को एक्सप्लोर करते हैं। यहाँ पर जो है काफी अट्रैक्टिव लुकिंग बॉडी ग्राफिक्स आपको मिलता है दोस्तों, जैसे कि वन सिक्सटी aprilia का बैचिंग, नीचे अल्फाबेट ए का बैचिंग भी आपको मिलता है। काफी बढ़िया सा लेग स्पेस यहाँ पर आपको इस व्हीकल में मिलता है एंड उसी के साथ लगेज कैरी करने के लिए हुक एंड इग्निशन यहाँ पर आपको ऊपर मिलता है। पिलियन के लिए अपना फुटरेस्ट जो है अपना बॉडी डिजाइन में ही इनबिल्ट है दोस्तों, मतलब इस तरह का डिजाइन यहाँ पर आपको मिलता है। एंड इसे आप क्लोज करेंगे तो अपना बॉडी डिजाइन में ही इनबिल्ट हो जाते हैं। एंड साइड में आपको S R one sixty three V tech का बैचिंग यहाँ पर आपको मिलता है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो है एग्जॉस्ट टेल पाइप का लुक यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड मडगार्ड का लुक भी आपको अवेलेबल है। कंप्लीटली बैक प्रोफाइल का लुक जो है इस तरह आपको दिखता है दोस्तों। ऊपर ग्रैब हैंडल्स के बारे में बात करेंगे तो आपको जो है नीचे से पकड़ना होगा दोस्तों, ऊपर फ्लैट है, नीचे से पकड़ना होगा। एंड ये रहा इस व्हीकल का सीट, काफी कंफर्टेबल एंड वाइडर सीट यहाँ पर आपको इस व्हीकल में मिलता है। तो चलिए दोस्तों दूसरे साइड प्रोफाइल का लुक देखेंगे तो इस तरह का लुक यहाँ पर आपको मिलता है। इंजन का लुक भी आप नीचे देख सकते हैं। तो चलिए सीट पैनल ओपन करके अंडर सीट स्टोरेज चेक करते हैं। इसे आप मैन्युअली आपको ओपन करना होगा दोस्तों, इस तरह आप ओपन कर सकते हैं। इस व्हीकल में आपको सिक्स लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों। आपको जो है thirty five to thirty eight K M P L का एवरेज मिलता है इस व्हीकल को यूज करके। सेंटर में आपको जो है बैटरी कंपार्टमेंट आपको मिलता है एंड ये पैनल जो है इसे कवर अप करने के लिए है दोस्तों ये बैटरी कंपार्टमेंट को। एंड आपको काफी बढ़िया सा स्पेस भी आपको मिलता है। अच्छी तरह एक हेलमेट जो है अच्छी तरह प्लेस कर सकते हैं एंड अपना टूल बैग जो है सीट के नीचे ही आप इस तरह स्ट्रैप कर सकते हैं। तो ये रहा इस व्हीकल का अंडर सीट के स्टोरेज के बारे में, फ्यूल इकोनॉमी के बारे में एंड फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में भी। तो एंड ये व्हीकल जो है दो स्टार्टअप पावर्स के साथ आता है दोस्तों, मतलब आपको किक स्टार्ट भी आपका अवेलेबल है एंड उसी के साथ सेल्फ स्टार्ट का फीचर भी आपका अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस व्हीकल के डायमेंशंस के बारे में। ये व्हीकल जो है two point eight feet width है दोस्तों, फोर पॉइंट टू फीट का हाइट के साथ आपको सीट हाइट यहाँ पर आपको मिलता है and six point six feet के लेंथ के साथ आता है। एंड इस व्हीकल का ग्राउंड क्लियरेंस जो है one fifty five M M का ग्राउंड क्लियरेंस के साथ आता है एंड आपको जो है वन फिफ्टी केजीज का पेलोड कैपेसिटी आपको मिलता है एंड वन एटीन केजीज का कर्व वेट आपको इस व्हीकल में मिलता है। एंड अब बात करते हैं इस व्हीकल के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस व्हीकल में आपको single cylinder four stroke air cooled S O H C engine यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों। आपको जो है eleven point zero one P S का पावर यहाँ पर आपको मिलता है, eleven point six newton metre torque generate कर सकते हैं दोस्तों। सी वी टी का ट्रांसमिशन है, वन सिक्सटी सी सी का इंजन डिस्प्लेसमेंट के साथ आता है एंड ये मेनली बी एस सिक्स का इंजन भी है। एंड उसी के साथ इस व्हीकल का टॉप स्पीड जो है वन टेन किलोमीटर पर हावर है दोस्तों। आपको जो है किसी भी वन सिक्सटी सी सी मोटरसाइकिल से कम नहीं है दोस्तों। आप इसे आप चलाएंगे तो उसी का एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको मिलता है, मगर स्कूटर है, आपको जो है परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं है, पावर एंड टॉर्क डिलीवरी जो है एकदम तगड़ा आपको मिलता है। तो दोस्तों ये रहा इस व्हीकल का इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में एंड इस व्हीकल का कलर कॉम्बिनेशन भी काफी अट्रैक्टिव एंड स्पोर्टी लुक के साथ आपको मिलता है। तो चलिए दोस्तों इस व्हीकल का इग्निशन सेक्शन एंड उसी के साथ हैंडल बार के फीचर्स को एक्सप्लोर करेंगे। इस तरह का हैंडल बार का लुक यहाँ पर आपको मिलता है, दोनों साइड मिरर्स यहाँ पर आपको अवेलेबल है एंड नीचे जो है आपको इग्निशन स्लॉट यहाँ पर आपको मिलता है। ग्रिपी हैंडल बार है दोस्तों, फ्लैट डिजाइन के साथ आता है। राइट की तरफ आपको जो है सेल्फ स्टार्ट बटन, लेफ्ट की तरफ आपको जो है सारे स्विचेस आपको मिलते हैं, जैसे कि horn, indicators, high beam and low beam switches यहाँ पर आपको मिलते हैं। एंड सेंटर में आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिलता है दोस्तों। लेफ्ट साइड में आपको एनालॉग मीटर, आपको स्पीडोमीटर मिलता है। राइट की तरफ आपको डिजिटल स्क्रीन यहाँ पर आपको मिलता है, वो भी रेड कलर का। एक मिनट में आपको ऑन करके दिखाता हूँ। इस तरह का लुक यहाँ पर आपको मिलता है। एंड डिजिटल स्क्रीन के ऊपर एंड नीचे जो है कॉक्शन साइन का इंडिकेशन आपको मिलते हैं। एंड इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको जो है fuel gauge, odometer, dual trip meter and time set कर सकते हैं दोस्तों। साइड में आपको मोड एंड सेलेक्ट बटन को यूज करके। तो ये रहा इस व्हीकल का सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो चलिए दोस्तों इस व्हीकल का इंजन का आवाज किस तरह होता है चलिए सुनते हैं। तो दोस्तों ये रहा Aprilia S R one sixty का कंप्लीट रिव्यू। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगा। आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपना फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ एंड नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह latest automobile reviews and updates जानने के लिए। तो दोस्तों ये रहा आज का कंटेंट। और एक और बात, अगर आपको ये व्हीकल लेना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में contact information and showroom address ये सारे डिटेल्स प्रोवाइड कर चुका हूं, तो डायरेक्टली जाके आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये रहा आज का वीडियो। मैं मिलता हूं आपको दूसरे नए वीडियो में, तब तक मैं हूं आपका P R tech signing out. धन्यवाद।